तो गाइस यार आज मैं शिनचैन और चोप को एक काफ़ी बड़ा सरप्राइज देने वाला हूँ, जिसमें कि मैं उन दोनों को ये वाली कार गिफ्ट करने वाला हूँ, क्योंकि यार ये कार ना उन दोनों के बिल्कुल साइज की और काफ़ी टाइम से शिनचैन और चोप मेरे से रिक्वेस्ट भी कर रहे थे कि भाई फ्रैंकलिन हमें कोई ऐसी कार दिला दो जो कि यार काफ़ी ज़्यादा छोटी हो और हमारे हिसाब की हो, हम उसे ईजिली चला सके। सो फाइनली यार मैंने भाई साइमन से काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद में ये वाली कार उससे मंगवा ली। और मैं तुम्हें बता दूँ कि यार ये कार पूरे पूरे लॉस सैंटोस में सिर्फ इकलौती इतनी ज़्यादा छोटी कार है जो कि मैंने शिनचैन और चॉप के लिए लेके आ चुका हूँ। तो चलो भाई देखते हैं भाई इन दोनों को सरप्राइज करते हुए देखते हैं इन दोनों को क्या रिएक्शन होने वाला है। वैसे यार ये छत पे कर क्या रहे भाई, एक बार जाके इनसे पूछते हैं। अबे यार शिनचैन तो भाई दोपहर के टाइम पे यार यहाँ पे छत पे कर क्या रहे? अरे यार भाई फ्रैंकलिन हम तो वैसे ही यहाँ पे घूमने के लिए आए थे। भाई छत पे घूमने के लिए यार कौन आता है, वो भी दोपहर के टाइम पे। जल्दी से बता भाई सच्ची बात क्या है, तुम यहाँ पे दोनों क्या शरारत कर रहे हो? अरे यार भाई फ्रैंकलिन हम तो यहाँ पे यार एक गोल्डन एरोप्लेन को देखने के लिए आए थे। गोल्डन एरोप्लेन यार, गोल्डन एरोप्लेन कहाँ से आ गई भाई यार, यहाँ पे हमने तो आज तक नहीं देखी है। अरे हाँ यार भाई फ्रैंकलिन यार अभी हमारी छत के ऊपर से एक गोल्डन एरोप्लेन गई है। भाई साहब गोल्डन एरोप्लेन, क्या यार तुम सच बोल रहे हो? अरे हाँ यार भाई यार तुम अगर हमारी बात पे विश्वास नहीं करते तो भाई साइमन से कॉल करके पूछ लो। अरे हाँ यार ये बात तो बिल्कुल सही बोल रहा है, मेरे को साइमन से कॉल करके पूछनी चाहिए कि क्या यार अपने लॉस सैंटोस में यार कोई गोल्डन की भी एरोप्लेन है। चलो तो भाई मैं जल्दी से उसको कॉल मिलाता हूँ। लेकिन यार एक बात देख लो, आज मैं तुम्हें एक काफ़ी बड़ा सरप्राइज गिफ्ट करने वाला हूँ। चलो तो यार सबसे पहले मैं साइमन से कॉल कर लेता हूँ, उसके बाद में यार तुम्हें गिफ्ट देने वाला हूँ। चलो तो यहाँ पे साइमन के नंबर कहाँ पे गए भाई, कहाँ पे ये रहा भाई। तो मिलाते हैं साइमन से। हेलो साइमन। अरे हाँ यार भाई फ्रैंकलिन यार क्या हाल चाल है यार भाई। अरे भाई साहब मेरा तो बढ़िया यार, तू बता। और मेरे को तू एक चीज़ बता कि यार अपने लॉस सैंटोस में कोई यार गोल्डन एरोप्लेन है या फिर नहीं है? अरे हाँ यार भाई यार मैंने कल ही एक बंदे को यार ये गोल्डन एरोप्लेन खरीद के दिलाई है। अरे वाह यार आज तो भाई फिर तो मजा ही आ जाएगा। तो चल भाई शिनचैन यार आज मैं तेरे को कुछ खतरनाक सा गिफ्ट करने वाला हूँ। गाइस यार ये वाली गाड़ी तो यार काफ़ी छोटी रहेगी और भाई काफ़ी सस्ती है, बट यार आज मैंने भाई प्लान को चेंज कर लिया है, क्योंकि यार आज मैं इन दोनों को दिलाने वाला हूँ एक यार डायमंड की एरोप्लेन, जो कि यार इनके बाद इन्होंने कभी सोची भी नहीं होगी। सो चल भाई शिनचैन और चोप जल्दी से आ जा। भाई चोप तू अभी छत पे क्या कर रहा है भाई, जल्दी से उतर के। ओ शिट यार चोप भाई यार छत से गिर गया भाई। चोप यार थोड़ा सा संभल के आ जा, हड्डी पसली टूट जाएगी, जल्दी से आ जा और गाड़ी में बैठ जा। आज तुम्हें मैं एक काफी बड़ा सरप्राइज देने वाला हूँ। पहले तो यार मैंने डिसाइड किया था कि यार ये वाली कार तुम्हें सरप्राइज में दूंगा, लेकिन यार जैसे ही तुमने यहाँ पे कुछ मेरे को बात बताई तो मेरा मूड बिल्कुल चेंज हो गया। तो आज मैं तुम्हें इससे भी काफ़ी बड़ा सरप्राइज गिफ्ट करने वाला हूँ, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा महंगा होने वाला है। और यहाँ पे तो चलो गाइस हम जल्दी से चलते हैं। अरे यार भाई फ्रैंकलिन यार ऐसा कौन सा गिफ्ट यार यहाँ पे तुमने हमारे लिए सरप्राइज में रखा है? अबे यार वो तेरे को अभी बता दूंगा। तो भाई वो सरप्राइज कैसे रहेगा?
अरे हाँ यार भाई कलवे यार जल्दी से बता देना यार, इतने ज़्यादा नखरे क्यों खा रहा है? अबे यार चोप भाई तू सब्र कर यार, तू आगे बैठा है तो भाई थोड़ा सा कस के पकड़ लेना, क्योंकि यार गाड़ी आज मैं काफ़ी तेज़ स्पीड में चलाने वाला हूँ और आज हम काफ़ी एक ऐसी बड़ी जगह पे जाने वाले हैं जहाँ पे यार नॉर्मल बंदे तो नहीं जा सकते, लेकिन यार मैंने वहाँ पे एक वीआईपी पास बनवा रखा है तो मैं वहाँ पे जा सकता हूँ और वहाँ पे मैंने तुम दोनों के लिए काफ़ी बड़ा सरप्राइज गिफ्ट किया है, बट यार वो मैं तुम्हें बताऊंगा नहीं। अरे यार भाई यार फ्रैंकलिन यार ऐसा मत करो यार भाई प्लीज़ यार बता दो ना यार, मेरे से तो रुका भी नहीं जा रहा। अबे चोप तू भाई गाड़ी में ना सीट बेल्ट लगा के बैठ जा, बस दो मिनट का वेट कर, बस हम थोड़ी देर में वहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो ऑलराइट गाइस यहाँ पे मैं शिनचैन और चोप को लेके आज को हम यहाँ पे एयरपोर्ट पे। अरे यार भाई यार फ्रैंकलिन यार ये तो भाई हम तो एयरपोर्ट पे आ गए। अरे तो हाँ यार यहीं पे तो वो सरप्राइज गिफ्ट मैंने तुम दोनों के लिए रखा है जो कि मैं तुम्हें अभी देने वाला हूँ। बस यार तुम थोड़ी देर से वेट कर लो यहाँ पे, उसके बाद में यहाँ पे मैं तुम्हें काफ़ी बड़ा सरप्राइज देने वाला हूँ। अरे यार भाई फ्रैंकलिन यार कौन से देने वाले यार भाई यार प्लीज़ बता दो ना यार, मेरे से तो रुका भी नहीं जा रहा। अरे हाँ यार भाई कलवे यार बता दे यार, इतने ज़्यादा नखरे क्यों दिखा रहा है? अबे यार अगर तुम्हें मैं तुम्हें बता दूंगा तो भाई वो सरप्राइज कैसे रहेगा, बस थोड़े सा वेट कर लो, तुम यहीं पे रहना, मैं अभी आ रहा हूँ तुमसे मिलने के लिए। तो गाइस यार चलो भाई जल्दी से चलते हैं। यहाँ पे मेरे को यहाँ पे एक एरोप्लेन को देखना है जो कि यार काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो, उसको हम रिपेयर करवाने वाले हैं। तो ऑलराइट गाइस मैंने यार अभी एक बंदे से बात की यहाँ पे जो कि इस यहाँ पे एयरपोर्ट पे काम करता है, तो उसने मुझे बताया कि यहाँ पे यार एक कार ऐसी, मतलब एक कार बोल रहा हूँ भाई, एक ऐसी एरोप्लेन है जो कि काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। तो फिर मैंने उसको बोल दिया कि यार भाई प्लीज़ यार उस एरोप्लेन को कैसे भी वहीं की वहीं पे रखना, क्योंकि मैं आज उसको परचेज करके उसे अपग्रेड करने वाला हूँ और उससे भाई एक काफ़ी भयंकर वाली एरोप्लेन बनाने वाले हैं जो कि डायमंड के होने वाले, जो कि गोल्ड से भी काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है। और वो एरोप्लेन मैं शिनचैन और चोप को गिफ्ट में करने वाला हूँ भाई। उसके बाद में तो इन दोनों का काफ़ी खतरनाक वाला इंप्रेशन आने वाला है, यहाँ पे रिएक्शन होने वाला है। तो चलो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे ओ भाई साहब ये वाली है कि यार वो एरोप्लेन, अरे यार वाह भाई साहब क्या मस्त एरोप्लेन है ये तो भाई पहले से ऑलरेडी डायमंड की है। तो बस मुझे यहाँ पे इसको रिपेयर करवाना होगा, इसमें काफ़ी ज़्यादा काम तो है बट यार क्या करें भाई, काम तो करवाना ही पड़ेगा। अरे हाँ यार भाई फ्रैंकलिन यार ये एरोप्लेन तो यार पूरी की पूरी ख़राब हो चुकी है, इसका हम क्या करेंगे? अरे यार चोप इसी से तो यार आज हम काम करने वाले हैं, इससे हम आज एक ऐसी खतरनाक एयरप्लेन बनाने वाले हैं जो कि यार काफ़ी ज़्यादा महंगी होगी। और भाई उसको एक बार तुम देखना यार रिपेयर होने के बाद में यार वो क्या मस्त लगेगी। तो चल यार जल्दी से हम यहाँ पे कोई बंदों को देखते हैं। वैसे यार तुम ये देखो कि भाई यार अपनी एरोप्लेन की हालत यार बिल्कुल ख़राब है, आगे वाला पूरा का पूरा भाई जो कैबिन है वो डिस्ट्रॉय हो चुका है, पीछे का पूरा पार्ट ख़राब है, दोनों के दोनों इंजन ख़राब हो गए, उसके विंग्स भी टूट चुके हैं। तो यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटा खर्चा आने वाला है, बट यार क्या करें भाई शिनचैन और चोप को यार सरप्राइज करना है तो यार यहाँ पे इतना खर्चा तो करना पड़ेगा।
तो चलिए यहाँ पे जाके देखते कि अगर यहाँ पे मुझे कोई भी बंदे मिल जाते हैं जो कि मुझे इस एरोप्लेन को दे सके, मतलब कि यार जिनकी भी यार ये एरोप्लेन है, तो चलो जाके पूछते हैं उनसे। तो यहाँ पे हम देखते हैं भाई कहाँ पे अगर मुझे यहाँ पे कोई बंदा मिल जाए तो उससे हम जाके पूछ लेंगे। तो यहाँ पे भाई इस साइड में तो कोई भी नहीं है। यहाँ पे चलते आगे। अबे यार यहाँ पे कोई गार्बेज का ट्रक तो खड़ा है, लेकिन यार जाके पूछते भाई क्या इन्हीं का यार भाई हो सकता है भाई, क्या पता यार हम। चलो तो हम इसमें देखते हैं भाई ये गार्बेज का ट्रक है भी या फिर नहीं है। वैसे इसमें बट लवर लिख तो रखा है यार यहाँ पे, तो भाई यार ये तो उसी का है। अरे बच्चे यार यहाँ पे इस ट्रक पे क्या कर रहा है, जल्दी से नीचे उतर नहीं तो मैं तेरी खोपड़ी फोड़ दूंगा। अरे भाई भाई यार उतर रहा हूँ यार भाई, ऐसी क्या जल्दी। अरे बच्चे तुम इसके ऊपर क्या कर रहे थे? अरे सर मैं तो यहाँ पे एरोप्लेन है वो जो ख़राब वाली एरोप्लेन है उसको परचेज करने के लिए आया था। मैंने सोचा कि अगर आपकी हो तो मैं आपसे बात कर लूँ, वैसे भी आप गार्बेज कलेक्टर हो तो हो सकता है कि यार आपकी हो। अरे हाँ बच्चे वो तो हमारी है। अरे वाह सर यार क्या बात है यार, अगर आपकी है तो यार क्या हम उसको ले सकते हैं? अरे हाँ बच्चे तुम इस एरोप्लेन को बिल्कुल फ्री में ले सकते हो। अरे भाई साहब फ्री में? अरे सर क्या आप सच्ची बोलो? अरे हाँ बच्चे यार वो तो बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, हम उसको कबाड़े में गिरने वाले थे। अरे वाह यार दोस्तों आज तो काफ़ी ज़्यादा लकी डे भाई, आज तो हमें एक फ्री में एरोप्लेन मिल गई जिसको हम आज रिपेयर करवा के अपग्रेड करेंगे, जिससे कि हमें एक काफ़ी भयंकर वाली एरोप्लेन बनाने वाले हैं जो कि मैं शिनचैन और चोप को गिफ्ट में करने वाला हूँ। तो भाई शिनचैन तू यार कहाँ पे रह गया भाई, जल्दी से आ जाना भाई, यहाँ पे भाई बंदे तुम्हें किडनैप भी कर लेंगे और गोली भी मार देंगे। अरे हाँ यार भैया यार मैं आ रहा था यार, बक्की आ रहा था, मेरे पाउची तो चला ही नहीं जा रहा। अबे भाई क्या यार तो अभी इतनी जल्दी बूढ़ा हो गया, जल्दी से आ। वैसे यार तू यार ये देख कि यार क्या ये एरोप्लेन अगर मैं तुम्हें गिफ्ट कर दूं तो तेरे को कैसा लगेगा? अरे वाह भैया यार मेरी तो मजा ही आ जाएगा। अबे मजाक कर रहा हूँ भाई यार, ये एरोप्लेन थोड़ी ना गिफ्ट करूंगा भाई, तेरे को पता है कितनी ज़्यादा महंगी। गाइस यार मैं इसे वैसे ही उल्लू बना रहा हूँ भाई, इसको नहीं पता। अरे हाँ यार भाई यार ये तो मैं तेरे को बिल्कुल भी नहीं दे सकता। वैसे यार अगर कोई छोटी मोटी साइकिल होती तो वो तो मैं तेरे को गिफ्ट ज़रूर से कर देता, बट यार मैं इसको तो नहीं कर सकता। गाइस यार मैं इसे बिल्कुल उल्लू बना रहा हूँ ताकि इसे बिल्कुल भी पता ना चले कि यार मैं आज इसको यार ये वाली गिफ्ट करने वाला हूँ। अरे वाह भैया यार फ्रैंकलिन यार आज तो तुम मुझे बिल्कुल नाराज़ कर दिए, अगर तुम मुझे साइकिल ही देने वाले थे तो यहाँ पे तुम्हें मुझे करने के लिए क्या बुलाया था? अरे वो तो यार मैंने तुझे वैसे यहाँ पे बुला लिया कि अब मेरे साथ में कोई ना कोई तो होना चाहिए ना। तो ऑल राइट गाइस यार मैं उस एरोप्लेन को यहाँ पे लेके आ चुका हूँ और यहाँ पे मैंने भाई एयरपोर्ट के कुछ ऐसे मतलब कि मैकेनिक को भी बुलाया जो कि एरोप्लेन को ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे तुम देख सकते हो भाई यार यहाँ पे सामने भाई ये पूरे पूरे कैबिन की जो यार क्या बोलते हैं वेल्डिंग कर रहे हैं यार, ये काफ़ी अच्छे से का-, पूरे पूरे कैबिन को रिपेयर कर देंगे। अरे सर काफ़ी अच्छे से काम करना क्योंकि ये काफ़ी महंगी एरोप्लेन है। अरे हाँ सर हम आपके एरोप्लेन को एक नंबर कर देंगे, एकदम चमका के यहाँ पे इसे गोल्डन के एरोप्लेन बना देंगे। अरे भाई गोल्डन के एरोप्लेन नहीं बनाने, यहाँ पे मुझे डायमंड के एरोप्लेन बनाने है, जैसी इसका कलर है वैसे की वैसी मेरे को यार रिपेयर करके दे देना। अरे हाँ सर ठीक है ठीक है, वो तो मैंने गलती से बोल दिया। अरे भाई बिल्कुल गलती से काम मत कर देना। वैसे यार यहाँ पे तुम ये देखो, ये मैकेनिक यहाँ पे नीचे भाई इसके इंजन में वायर्स में कुछ गड़बड़ी हो गई जिसे कि यार ये रिपेयर कर रहा है। वैसे यार ये काम तो काफ़ी अच्छे से कर रहे हैं भाई, काफ़ी मेहनत से कर रहे हैं। तो भाई देखते भाई आज क्या करेंगे यार, मेरे को तो इन पे पूरा विश्वास तो है ही, क्योंकि यार ये भाई यहाँ पे एयरपोर्ट पे काम करते भाई, ये गवर्नमेंट वर्कर है, तो यार ये तो काफ़ी अच्छे से काम करेंगे, जैसे कि एक मैकेनिक करता है उससे अच्छा काम करने वाले हैं। तो भाई चलो यहाँ पे हम थोड़ी सी देर वेट करते हैं। वैसे यार शिनचैन तेरे को क्या लग रहा है कि यार ये क्या इस एरोप्लेन को ठीक कर देंगे? अरे हाँ यार भाई फ्रैंकलिन यार ये तो ठीक करेंगे ना भाई, चल देखते हैं भाई क्या होता है। तो ऑल राइट गाइस यार काफ़ी देर हो गई। वैसे भाई साहब यार ये इन्होंने क्या बना दिया भाई, पूरी की पूरी यार एरोप्लेन को इन दो लोगों ने यार अपग्रेड कर दिया भाई साहब, क्या कमाल है। इसके पूरे का पूरा कलर चेंज कर दिया, इसकी बॉडी को रिपेयर कर दी। यहाँ पे ये बंदा इसको साफ कर रहा है भाई, चमका रहा है भाई, काफ़ी मस्त है चमका यार, काफ़ी ज़्यादा पैसे लगे हैं। वैसे यार तुम ये देखो सामने से भाई क्या मस्त लग रही है भाई हमारी एरोप्लेन। वैसे इसका कलर अभी इन्होंने पेंट नहीं किया है, पेंट क्या करना भाई, इन्होंने पूरी की पूरी बॉडी चेंज करनी है ना। अभी तो बस इसको थोड़ा सा अपग्रेड कर रहे हैं, इसके बाद में इसके ऊपर यार ये एक ऐसा पेंट डालेंगे जिससे कि ये पूरी की पूरी गोल्डन की नहीं, यहाँ पे ये डायमंड की एरोप्लेन बन जाएगी और उसके बाद में ये काफ़ी महंगी हो जाएगी। तो चलो भाई यहाँ पे ये वेल्डिंग कर रहा है भाई, अभी भी काफ़ी ज़्यादा काम है, काफ़ी देर से यार ये बंदे लगे हुए, मेरा तो सर चकरा रहा है वैसे भाई, कितनी देर होगी यार, ये बंदे काफ़ी हार्ड वर्कर हैं। तो चलो यार यहाँ पे इनको इनका काम करने देते हैं, हम चलते हैं शिनचैन से और जाके पूछते हैं कि भाई शिनचैन तेरे को कैसी लग रही है भाई एरोप्लेन। अरे यार शिनचैन भाई अब तेरे को ये एरोप्लेन कैसी लग रही है? अरे वाह भैया यार ये तो अब एकदम मस्त हो गई है भाई। हाँ यार मस्त तो हो गई यार, काफ़ी मेहनत वाला काम कर रहे हैं। तो चलो गाइस यार अब दोबारा से काफ़ी ज़्यादा देर हो गई है और अब फाइनल हमारे एरोप्लेन रेडी हो चुकी है। तो चलो हम चल के देखते हैं कि भाई कैसी क्या बन चुकी है हमारी एरोप्लेन। यहाँ पे चल के देखते हैं। अरे वाह गाइस यार ये देखो भाई क्या कमाल की एरोप्लेन बन गई, ये तो पूरी की पूरी डायमंड की एरोप्लेन बन गई भाई साहब एकदम यार। यहाँ पे तो मजा ही आने वाला है। और यहाँ पे इसमें नीचे कुछ वेपन्स का भी सिस्टम लगा हुआ है भाई साहब। यार शिनचैन ये देख भाई क्या लग रही है तेरे को एरोप्लेन। अरे वाह भैया यार ये तो मजा ही आ गया। ये वैसे भैया यार ये आपने एरोप्लेन इतनी बड़ी इतनी ज़्यादा पैसे लगा के क्यों यहाँ पे इसे अपग्रेड करवाया है इस कबाड़े के डब्बे को? अरे भाई साहब यार ये कबाड़े का डब्बा मैंने इसलिए रिपेयर कराया है ताकि मैं तुझे ये वाले एरोप्लेन गिफ्ट कर सकूं। अरे क्या भैया यार मेरे को तो रोना आ रहा है यार ये बात सुन के। अरे हाँ यार भाई यार ये तेरे लिए ही थी। वैसे यार इन तीनों बंदों ने यार काफ़ी मेहनत करके इस कबाड़े के ढेर को यार यहाँ पे एक डायमंड की एरोप्लेन बना दिया है। तो इसी बात पे यार इनके लिए एक लाइक तो बनता है यार, काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्कर है। तो thank you so much यार, मैं तुम्हारी पेमेंट तुम्हारे बैंक अकाउंट में करवा दूंगा। अरे नहीं नहीं सर, यहाँ पे हमारे सर ने फ़ोन करके बोला कि यार फ्रैंकलिन से एक भी पैसा मत लेना। अरे भाई साहब यार ये क्या बात हुई कि पैसा नहीं लोगे यार, आपने काफ़ी देर में यार इस एयरप्लेन को रिपेयर करके मुझे दिया तो भाई पैसे तो बनते हैं। अरे नहीं नहीं सर हमारी जॉब चली जाएगी, हमारे सर ने बोला कि यार फ्रैंकलिन हमारा दोस्त है तो उससे पैसे मत लेना।
अरे भाई साहब ऐसे दोस्त होने चाहिए। चल तो भाई शिनचैन जल्दी से आगे अपनी एरोप्लेन पे बैठ जा, और भाई चोप तू भी आ जा भाई यार, पीछे से कभी तेरे को मैं भूल जाऊं, जल्दी से आ जा। मैंने स्टार्ट कर दिया एरोप्लेन, भाई तीनों के तीनों बंदे गिर गए भाई, कोई नहीं वो खड़े हो जाएंगे भाई, गाड़ी को बचाओ, चलो लेके चलते हैं। और वैसे यार यहाँ पे मैं कुछ ना कुछ तो भूलूँ, अबे भाई चोप तो अभी भी नहीं आया है, फाइनली यार आ गया भाई। चल तो यार जल्दी से बैठ, वैसे यार ऊपर कस के पकड़ लेना, काफ़ी ज़्यादा तेज़ से यार हवा चलने वाले हैं। तो राइट गाइस यहाँ पे हमने ले लिए भाई अपनी डायमंड की एरोप्लेन, जो कि यार मैं शिनचैन और चोप के लिए गिफ्ट था और इन दोनों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। वैसे यार मैंने चोप से तो पूछा नहीं, अरे यार चोप तेरे को कैसी लगी भी? अरे हाँ यार भाई कल यार मेरे को तो काफ़ी मस्त लगी यार भाई, thank you यार, यार इतनी ज़्यादा महंगी एरोप्लेन देने के लिए। अरे यार चोप तेरे लिए तो मैं जान दे दूँ भाई, ये तो एरोप्लेन बात ही क्या है। तो ठीक है I think यार तेरे को काफ़ी मस्त लगी होगी ना। अरे हाँ यार भाई मेरे को तो काफ़ी मस्त लगी है यार, मेरे तो आपके लिए और भी ज़्यादा प्यार बढ़ गया। अरे भाई साहब क्या बात है यार। चल तो भाई शिनचैन तू चला यार अब एरोप्लेन को। अरे हाँ यार भैया अब तो मैं चलाऊंगा, चल तो जल्दी से आ जा स्टेयरिंग पे बैठ जा। चलो तो गाइस यार अब मैं अपनी इस एरोप्लेन को चलाने वाला हूँ। अबे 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 शिनचैन यार भाई ये क्या कर रहा है भाई, इतनी ऊंचाई पे क्यों लेके जा रहा है भाई साहब, सही से चला भाई। अबे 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 भाई ये क्या कर रहा है भाई शिनचैन? अरे यार भाई यार डरो मत ना, अबे डरने वाली बात है भाई, अभी क्रैश करवा देते यार एरोप्लेन को। भाई साहब तू साइड में हो ले यार भाई, जल्दी से साइड में आ। गाइस यार ये भाई मेरे को लग रहा है कि यार ये मुझे मार के ही रहेगा। भाई शिनचैन तू साइड में बैठ जा। ठीक है गाइस यार मैंने इसको साइड में बैठा दिया भाई। अरे यार भाई फ्रैंकलिन थोड़ी देर तो चला लेने देते। अरे भाई यार बेस्ट तू पहले ट्रेनिंग लेना उसके बाद में चलाना। तो ऑल राइट गाइस यहाँ पे हमारा भाई जो मतलब कि सरप्राइज था वो काफ़ी मस्त से गए। यहाँ पे मैंने कबाड़े से एक एरोप्लेन बना दिया जो कि डायमंड का है। सो I hope आप सभी को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक।